आज फिर से DUBEY SIR के एक class में। आज हम सब accountancy के MCQ और SAQ के बारे में जानेंगे 2017 से संबंधित पेपर के बारे में। 2017 वेस्ट बंगाल के हायर सेकेंडरी एग्जामिनेशन में क्या कुछ क्वेश्चन पूछे गए थे, उन सभी के MCQ और SAQ की चर्चा करने के लिए आज हम लोग यहाँ उपस्थित हुए हैं। आपको पता है कि accountancy ही नहीं और भी सभी पेपर्स में, सभी विषयों के पेपर में MCQ और SAQ का पार्ट इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आप केवल उसको करके, आप अगर उसको करते हैं तो आप पास भी होने हो सकते हैं, साथ ही साथ आपके स्कोर्स अच्छे आएंगे, आपके अंक अच्छे आएंगे। अगर आप MCQ और SAQ को इग्नोर करते हैं तो आप अच्छे अंक नहीं प्राप्त कर सकते, ऐसा आप स्टडी करेंगे तो पता चलेगा। तो चलिए <clears throat> इसी सिलसिले में मैंने सभी विषयों के MCQ SAQ यहाँ प्रोवाइड करने की कोशिश की है ताकि आप सभी व्यूअर्स, आप सभी स्टूडेंट्स को बहुत लाभ मिले और आप अच्छे अंक प्राप्त कर सकें। बहुत सारे धन्यवाद, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं और बहुत अच्छा लगता है। आप लोग भी वीडियो देखें, चैनल सब्सक्राइब करें और अपने लाइक एंड, अ, लाइक करें, शेयर करें और अपने कमेंट्स ज़रूर बताएं। जो अच्छा बुरा लगे उसको भी शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, the balance of drawing account is always zero, credit, debit और नन ऑफ these. तो आप उत्तर देंगे C, debit. If the average profit is, if the average profit is rupees 3 lakhs, normal rate of return is 12% and the amount of capital employed is rupees 22 lakhs, then the value of goodwill under the capitalization method will be. उत्तर देंगे आप <clears throat> 3 lakhs. कैलकुलेट करेंगे कैसे? आप 22 lakhs का 12% कैलकुलेट करें तो नॉर्मल प्रॉफिट आएगा। फिर आप उस नॉर्मल प्रॉफिट को पाएंगे five lakhs sixty four thousand, I think, sorry sorry 22 lakhs का 12% आप निकालिए और आप पाएंगे, अ, 2,64,000। फिर उसको 3 लैक्स में से माइनस करिए, फिर जितना आता है उसको आप इंटू 100 डिवाइड बाई 12 करिए तो आपको अपना उत्तर मिल जाएगा, वो आएगा थ्री, 3 लैक्स। तो आप आगे बढ़ें, थोड़ा रुक गया मैं, वो कुछ साउंड्स भी इधर आ रहे थे और कैलकुलेट करने में भी दिक्कत हो रही थी।
If the existing profit sharing ratio among A, B, C 3 to 1 and is changed to 1 to 3, then the partners whose share will be unaffected is. तो आप यहाँ देख रहे हैं कि शुरू में जब ओल्ड रेशियो में 3 टू 1 था, न्यू रेशियो 1 टू 3 हो रहा है, तो profit change, change in profit sharing ratio में एक ही आदमी है जिसका शेयर बदला नहीं है और टोटल शेयर पहले भी सेम था, अभी भी सेम है। तो आप देखेंगे कि बी का शेयर पहले भी 2 था और इस समय भी 2 है, तो आप इसका उत्तर देंगे बी और उसका आंसर है B. M, N and O are partners in a firm sharing profit and losses in the ratio 532. N retires and his share of goodwill is agreed at rupees 21,000. यानी बीच वाला पार्टनर एन रिटायर हो रहा है तो रिमेनिंग पार्टनर्स के रेशियो रह जाएंगे फाइव इज टू टू। अब आपसे पूछा जा रहा है the amount to be debited to M's capital account, यानी एम के हिस्से में कितना से, कितना, अ, goodwill का पार्ट आएगा जो एम लाएगा और एन को देगा। तो आप इसका उत्तर देंगे 21,000 का फाइव बाई सेवन यानी 15,000, पंद्रह हजार रुपया एम्स के हिस्से में जाएगा। 15,000 रुपया एम के हिस्से में जाएगा जिसे वो लाके एन को देगा। तो आप इसका उत्तर देंगे ए 15,000। Next, authorised capital means maximum limit of share capital, minimum limit of share capital, no limit of share capital और नन ऑफ these. तो आप उत्तर देंगे A, maximum limit of share capital. After final call X limited credited rupees 35,000 to forfeited shares account. Final call के बाद एक्स लिमिटेड क्रेडिटेड हुआ thirty five thirty five hundred forfeit shares account for forfeiting 500 shares of rupees 10 each, यानी टोटल शेयर है 500 इंटू 10 5000 का। This share be reissued for rupees 2500। 5000 का शेयर 2500 में रीइश्यू हुआ, तो हम लोग फॉरफिटेड शेयर, फॉरफिटेड अमाउंट में से कितना पैसा यूटिलाइज करेंगे, यानी 3500 रुपये में से 2500 रुपया यूटिलाइज करेंगे जो यहाँ कम पड़ रहा है, और उस जो बच गया 3500 में से 2500 गया तो 1000 रुपया बचा। The amount transfer to capital reserve is 1000। तो आप इसका उत्तर देंगे 1000, जो कि ए नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है। Next, premium received on issue of shares can be used for issue of fully paid bonus share, distribution as dividend, transfer to general reserve, none of these. तो आप पहला उत्तर देंगे issue of fully paid bonus share. The balance of securities premium account is shown in the balance sheet under current liabilities, reserve and surplus, share capital, none of these. उत्तर देंगे B, reserve and surplus.
The liability of the partners in a partnership firm under Indian Partnership Act 1932 is limited, unlimited, no liability, depending on the situation. तो आप उत्तर देंगे B, unlimited. In absence of partnership agreement, partners can get salary, commission, interest on loan और ऑल ऑफ दीज. तो आप उत्तर देंगे interest on loan. The profit sharing ratio of A and B is two is to one and that of B and C is three is to two. The profit sharing ratio of A, B, C will be 6 3 2. इसको आप दोनों तरफ आप ध्यान से देखें, ए और बी में 2 1 है और बी और सी में 3 2 है, तो कहीं से भी बी का एक पार्ट पकड़ें और उसको ऊपर या नीचे कहीं भी मल्टीप्लाई करें। करने के बाद आप 6 3 2 पाएंगे। आप उसको करके देख सकते हैं। आप नीचे वाला यानी बी का जो वैल्यू है 3, इसको ऊपर वाले वैल्यू में मल्टीप्लाई कर दीजिए, 3 इंटू टू और 3 इंटू वन कर दीजिए, तो जो आएगा वो रेशियो ए बी सी का निकल जाएगा। The ratio in which the old partners agreed to surrender their share in profit in favor of new partner is called. जब भी मैं बता दूं आपको कि जब कोई नया पार्टनर एडमिट होता है तो ओल्ड पार्टनर्स के प्रॉफिट घट जाते हैं, क्योंकि उनके घटे हुए प्रॉफिट का ही पार्ट जो जितना घटता है प्रॉफिट, वही प्रॉफिट न्यू पार्टनर्स को मिलता है। तो it means कि वो लोग सेक्रीफाइस करते हैं, ओल्ड पार्टनर सेक्रीफाइस करते हैं और वो सेक्रीफाइस किया हुआ पार्ट न्यू पार्टनर को एज ए प्रॉफिट मिलता है। तो आपसे पूछा गया यहाँ पे कि जो एग्रीड टू सरेंडर करते हैं वो कौन सा प्रॉफिट कहलाता है, कौन सा रेशियो कहलाता है, sacrificing ratio, gaining ratio, profit sharing ratio या कैपिटल रेशियो। तो आप उत्तर देंगे sacrificing ratio. Discount on reissue of forfeited share cannot be less than balance of forfeited shares account, cannot be more than balance of forfeited shares account, cannot be equal to balance of forfeited shares account और none of these. तो आप उत्तर देंगे B, cannot be more than balance of forfeited shares account. Interest paid on debenture is charge against profit, appropriation of profit, liability और नन ऑफ दीज. तो आप उत्तर देंगे पहला, charge against profit. X and Y are two partners sharing profit and loss in the ratio five is to three. Z is admitted as a new partner for 1/4 share of profit. The sacrificing ratio will be. तो यहाँ पे आप सबसे पहले न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालेंगे, जो कि, अ, जो कि न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जब आप निकालेंगे तो वो आएगा पंद्रह नौ आठ। फिर उसको निकालने के बाद आप five by eight minus fifteen by thirty two और three by eight minus fifty nine by thirty two जब आप करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा लास्ट वाला फाइव इज टू थ्री, और यहाँ पे आप सेक्रीफाइसिंग रेशियो कैलकुलेट करेंगे। तो इसको फुर्सत से कॉपी पेन लेके निकालिए आराम से, अगर आता है, नहीं आता है तो इसको बुक वगैरह देख के सीखने की कोशिश करिए और फिर आप इसको आंसर को दीजिए। The person in whose account the due to the deceased partner is transfer for settlement is known as arbitrator, legal adviser, liquidator और एग्जीक्यूटर। तो आप उत्तर देंगे D, executor. The source of capital of a company are equity share, preference share, plowing back of profit, all of these. उत्तर देंगे all of these. Forfeited shares originally issued as a premium can be reissued at par, at premium, at discount, at any of these. उत्तर देंगे at any of these. An example of cash inflow from financing activity is sale of machinery, issue of new debentures for purchase of furniture और ट्रांसफर। तो आप उत्तर देंगे issue of new debentures. If the gross profit ratio is 12% on cost price, if the gross profit ratio is 12% on cost price and the selling price is rupees two lakh twenty-four thousand, then gross profit will be, इसको कैलकुलेट करेंगे तो आप उत्तर पाएंगे 24,000. 24,000 is the answer. इसको कैलकुलेट करना होगा सर, अच्छे से कैलकुलेट करिए फिर आपको आंसर मिलेगा। वैसे ये कोई आपके स्टैंडर्ड का सवाल नहीं है, अगर आप लोग 9-10 में इसको सीखे होंगे अच्छे से तो उसी आधार पर आप इसको निकाल सकते हैं। The working capital of a concern is rupees 60,000, current liability are 80,000, total assets are 6 lakhs. तो current liability, non current assets आपसे पूछा है, तो आप सबसे पहले 6 लाख में से 80,000 माइनस करिए तो आएगा five lakh twenty, five lakhs twenty thousand. फिर उसके बाद 60,000 माइनस करिए जो वर्किंग कैपिटल का पार्ट है, तो जो पैसा बचेगा यानी 520 में से 60 गए तो 460।
जो पैसा बचेगा फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड, वही आपका four lakh sixty thousand is the <coughs> sorry होगा नॉन करेंट एसेट। फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड आपका नॉन करेंट एसेट होगा। Total sales and cash sales of a concern are rupees six lakhs and forty thousand, यानी टोटल सेल्स है सिक्स लैक्स और कैश सेल्स है फोर्टी थाउजेंड, यानी क्रेडिट सेल अगर आपको निकालना हो तो आप सिक्स लैक्स में से फोर्टी थाउजेंड माइनस कर दीजिए, दैट इज डेटर्स आपके मिल जाएंगे five lakh sixty thousand. Amount of average debtor is one lakh forty thousand. अगर एवरेज डेटर्स यहाँ पे वन लाख फोर्टी थाउजेंड है तो जो अभी मैंने फाइव लाख सिक्सटी निकाला था उसमें आप वन लाख फोर्टी से डिवाइड कर दीजिए, जितना आएगा यानी फोर टाइम्स आएगा, और वही आपका डेटर्स टर्नओवर रेशियो होगा। तो आप ए बी सी डी में से उत्तर देंगे बी, जो फोर टाइम्स है। कैलकुलेट भी कर लीजिए। Average stock is rupees seventy five thousand and stock turnover is twelve. If profit on sale is twenty percent, then the amount of profit will be, amount of profit will be two lakhs twenty-five thousand, two lakh twenty-five thousand. Now your, uh, SAQs start here from here. What is partnership deed? Partnership deed, a partnership deed is a written agreement between the partners of the firm. What is fixed capital of a partner? Answer, fixed capital of a partner for a particular accounting year if opening and closing capital of a partner is same and equal, then it is called fixed capital of a partner. When is PL appropriation account is prepared as a part of final accounts of partnership firm? It is prepared at the end of the particular accounting year. Partnership firm के एंड में बनाया जाता है PL appropriation. W, Y and Z were in a W, Y and Z were in a partnership sharing profit and losses in the ratio 5 4 3. Y retired and the new profit sharing ratio between W and Z was decided to 3 2. Okay, calculate the gaining ratio. तो this is the very easy task. आप गेनिंग रेशियो निकालें, न्यू रेशियो यहाँ पे दिया भी हुआ है डिटेल्स में। Gaining ratio equals to new ratio minus old ratio, and according to the given data you are getting the new ratio is three by five between of W, तो three five five and old ratio is five by twelve, और इसको माइनस करेंगे, फिर उसी तरह से टू बाई फाइव में से फोर बाई टू बाई फाइव में से थ्री बाई ट्वेल्व माइनस करेंगे तो आपको इलेवन इज टू नाइन मिलेगा। वेरी इजी टास्क है, यहाँ पे वेरी क्लियरली बना के भी दिया हुआ है, आप इसे देख के कर लें। Pass the journal entry for distribution of loss on revaluation among the partners in case of admission of a partner in a firm. Journal entry is old partners capital account DR to revaluation account. Being loss on revaluation account, transfer to old partners capital account. Pass journal entry in the books of the partnership firm for payment of premium for goodwill by a new partner. Journal entry is cash and bank account DR to premium for goodwill account, being cash bank brought in for premium for goodwill. <clears throat> What is sacrificing ratio? When there is a change in the profit sharing ratio, one or more of existing partners have to surrender their existing share. The ratio in which they surrender is called sacrificing ratio. Sacrificing ratio is calculated as old ratio minus new ratio. What do you mean by calls in advance? Calls in advance refers to the amount received by the received from the shareholders which has not yet been called up by the company. यानी पहले ही जब कोई जैसे शेयर company अकाउंट में आपने पढ़ा था application, allotment, first call, second call and so on, तो आप उसमें देखे थे कि अगर कोई पार्टनर बिफोर द कॉल यानी फर्स्ट कॉल में ही सेकंड कॉल का पैसा दे दे, या अलॉटमेंट में फर्स्ट कॉल सेकंड कॉल का पैसा दे दे, या अलॉटमेंट के संग सारे कॉल्स का पैसा दे दे, तो ये कॉल्स इन एडवांस कहा जाएगा। What do you mean by issue of shares at a par? Issue of shares at par, shares are said to have been issued at par when an application applicant has to pay a sum equal to the face value of the share. We know that the we, we can issue the share in, in three different types, uh, issued at par, issued at premium and discount. तो आप ये पार मीन्स द जो वैल्यू दिया है उसी वैल्यू के वैल्यू का प्राइस पेमेंट करके आप अगर लेते हैं, दस का शेयर दस में मिले, दिस इज कॉल्ड पार। दस का शेयर आठ में तो डिस्काउंट, और दस का शेयर बारह में तो premium. In which account profit on reissue of forfeited share is transferred? Profit on reissue of forfeited share is transferred to capital reserve account. What do you mean by reserve capital? Reserve capital is a portion of authorized capital which cannot be called up till the dissolution of the company. What do you mean by uncalled capital? It is that portion of the issued capital which has not been called up at the time of requirement. This amount can be collected by the company.
What are the two main financial statement of business organization? Financial statement refers to the study of data contained in a set of financial statement, that is income statement, it means the statement of profit and loss, and positional statement, that is the balance sheet. Write the formula of creditors turnover ratio. So creditor turnover ratio is equal to net credit purchase divided by account payables. And what is idle quick ratio? Idle quick ratio is, uh, one is to one. Mention one limitation of ratio analysis. Accounting ratio do not consider the quantitative aspect of transaction. According to which accounting standard the cash flow statement is prepared? The cash flow statement is prepared under AS3. And in this way, <coughs> we can we, we have already completed our 2017 MCQ and SAQ. और आप अगर इसको ध्यान से सुनेंगे, मेरे और भी मैंने दूसरे ईयर्स के पेपर्स क्वेश्चन, अ, के क्वेश्चन पेपर्स के MCQ और SAQ आपको अपने चैनल में दे रखा है। आप वहाँ से जाके दूसरे साल के भी, अ, MCQ SAQ को कंप्लीट करें। आपको पता नहीं कि पिछले वर्षों जिन बच्चों ने भी परीक्षा, परीक्षा दिए थे और, अ, वो लोग उन परीक्षाओं में इन, इन सब पेपर्स को करके बहुत अच्छे अंक प्राप्त किए हैं। और ये उनका रिपोर्ट व्यू है, उनका व्यू है कि वो बहुत ही अच्छा कर पाए और एग्ज़ाम के बिफोर में ये उनको बहुत कारगर साबित होता है। तो चलिए, ज़्यादा अब आपसे क्या कहूँ मैं, इसकी उपयोगिता आप भी समझ ही रहे होंगे। तो अगर आपने अभी तक बेल आइकन नहीं दबाया, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। और एजुकेशनल चैनल को जब आप सब्सक्राइब करते हैं तो इसे छोड़कर जाया मत करें। आपको पता है पूरे यूट्यूब पर एजुकेशनल चैनल ही सबसे कम व्यू में जाते हैं, I think. और तो अगर आप कभी भी किसी चैनल से कोई उपयोगिता लेते हैं तो आप उसको छोड़कर मत जाइए, सब्सक्राइबर बने रहिए। आपको देखना है नहीं देखना है वो आपका बाद का मैटर है। आपको ज़्यादा तो परेशानी होती नहीं, ऐसा तो है नहीं कि टीचर वहाँ आपके मोबाइल स्क्रीन पे चाह के आपसे आपको ज़बरदस्ती पकड़ के दिखवाते हैं, ऐसा तो नहीं है। तो फिर आप अनसब्सक्राइब मत करा करिए कोई भी एजुकेशनल चैनल को। सिर्फ मैं अपनी ही, अपना ही बात नहीं कर रहा हूँ, और भी किसी भी, अ, चैनल को अनसब्सक्राइब मत करिए। Thank you. आप लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, बने रहिए DUBEY SIR के साथ।